सावन का महीना शुरू हो चुका है और इस सावन के महीने में कुछ मीठा खाना तो बनता ही है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ जालीदार क्रिस्पी बहुत ही टेस्टी ghevar और उसी के साथ rabdi. दोनों का कॉम्बिनेशन सुन के ही मुँह में पानी आ रहा है है ना? इसे बनाना बहुत ही आसान है, इजी स्टेप्स में हम इसे बना सकते हैं और ये बहुत ही कम सामान में बन जाता है। तो ghevar को बनाने से पहले हम बनाएँगे यहाँ पे rabdi. Rabdi बना के अगर इसे हल्का ठंडा करें तो वो ghevar में बहुत ही अच्छी लगती है। तो मोटे तले की कढ़ाई में हम डालेंगे आधा लीटर दूध। मैंने यहाँ पे ये जो दूध है ना, ये फुल फैट वाला यूज़ किया है और इसी में डालेंगे आधा कप Milk Powder. अब गैस को ऑन करेंगे और मीडियम आंच पे इसे चलाते रहेंगे। जैसे जैसे दूध हल्का हल्का गर्म होगा वैसे ही ये जो Milk Powder है जल्दी से इसमें मिक्स हो जाएगा। वैसे ये जो दूध है आप घर का भी यूज़ कर सकते हैं। जब Milk Powder दूध में अच्छे से मिक्स हो जाए ना, तब इसमें डालेंगे आधा कप दूध की मलाई। सिंपली जो घर में दूध का मलाई आता है वही मैंने यहाँ पे जमा करी है। ये एकदम शॉर्टकट तरीका है rabdi बनाने का, लेकिन आप ये rabdi देखोगे जैसा कि हम बाहर मार्केट की rabdi खाते हैं ना halwai की, वैसा ही इसका टेस्ट आएगा और बहुत ही जल्दी ये rabdi बनके रेडी हो जाती है। तो लगातार अब इसे मीडियम आंच पे हम चलाते रहेंगे 10 मिनट तक। अब 10 मिनट बाद आप यहाँ पे इसकी कंसिस्टेंसी देखोगे बहुत ही अच्छे से गाढ़ी हो चुकी रहेगी। मलाई और जो हमने यहाँ पे Milk Powder डाला है इससे जो दूध है ना जल्दी गाढ़ा हो जाता है। तो 10 मिनट के बाद ही आप देखो यहाँ पे जो दूध है अच्छा जालीदार बन चुका है। जब इस तरह से ये हल्का सा घट दिखे तब इसमें डालेंगे चीनी। चीनी हम यहाँ पे सिर्फ एक चम्मच यूज करने वाले हैं। और ये जो rabdi है ये ठंडी होने के बाद भी अच्छी गाढ़ी बनती है, इसलिए इसकी जो कंसिस्टेंसी होगी वो हम हल्की सी पतली ही रखेंगे। चम्मच से अब आप देख सकते हैं बहुत ही दानेदार ही बन चुकी है। तो इसमें गिन के हमें सिर्फ एक टेबलस्पून इतना चीनी डालना है। Ghevar जो है वो ऑलरेडी चाशनी के साथ मीठा होता है, इसलिए rabdi हम एकदम हल्की मीठी रखेंगे। चम्मच की मदद से जैसे साइड के कॉर्नर्स होते हैं ना कढ़ाई के, उसे हमें खुरचन निकालते रहना है, इसी से rabdi एकदम दानेदार बनेगी। और चीनी जब अच्छे से मिल जाए तब गैस को बंद करेंगे और कढ़ाई नीचे उतार लेंगे। कढ़ाई नीचे उतारने के बाद भी इसे कंटिन्यूसली चलाते जाना है, क्योंकि कढ़ाई अभी हमारी गर्म है और स्टील की रहने से मैं इसी में इसे ठंडा करती हूँ। अगर आप यहाँ पे लोहे की या जर्मन की यूज़ कर रहे हो तो दूसरे बर्तन में निकाल के ठंडा करें।
अब चाशनी बनाने के लिए एक पतीले में लेंगे 1 कप चीनी। इसमें मैंने पाउडर चीनी मिक्स करी हुई है, ऑलरेडी घर पे बनी हुई थी। और इसी में डालेंगे 3/4 कप पानी। पानी हमें चीनी से थोड़ा कम ही रखना है और मीडियम आंच पर लगातार इसे चलाते जाना है। पानी कम यूज़ करने से हमारा गैस भी बचेगा और टाइम भी। इससे जो चाशनी होती है ना, बहुत ही जल्दी बनके रेडी हो जाती है। और इस चाशनी को और भी टेस्टी बनाने के लिए इसी में डालेंगे इलायची। वैसे आप यहाँ पे इलायची पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने यहाँ पे साबुत इलायची डाल दी है। सिंपली छिलके के साथ ही इसे डाल देना है। इसका जो फ्लेवर है वो ghevar में बहुत ही अच्छा आता है इलायची का। जितना पतीले का साइज होगा उतना ही हमें गैस का फ्लेम रखना है और इसे लगातार चलाते जाना है। पानी कम रखने से जो चाशनी है बहुत ही जल्दी बनती है। और ये जो चाशनी की कंसिस्टेंसी है इसे हमें कोई भी तार नहीं रखना है, बस हल्का अच्छे से हाथ को चिपक जाए तभी गैस को बंद करें। तो मैं आपको हाथ से दिखाती हूँ, ये देखिए इस तरह से हाथ पे अगर हल्का हल्का चिपकना चालू हो जाए चाशनी तभी गैस को बंद करें और इसे नीचे उतार लें, क्योंकि चाशनी भी जब ठंडी हो जाती ना, ये भी हल्की सी गाढ़ी बनती है। तो हमारी चाशनी और rabdi दोनों बन के रेडी हो चुका है। और यहाँ पे आप rabdi की कंसिस्टेंसी देखो, पहले से गाढ़ी दिख रही है ना। तो दोनों चीज़ें हमारे रेडी हो चुके हैं और अब बनाते हैं ghevar. तो ghevar बनाने के लिए एक बड़ा सा बाउल लेना है और इसी में डालेंगे आधा कप घी। घी हम रूम टेम्परेचर का लेंगे, ना ज़्यादा गर्म रहेगा ना ठंडा रहेगा। और इसी में डालेंगे 10 से 12 Ice Cubes. अब Ice Cubes से घी में अच्छे से इसे मिलाते जाना है। जैसे जैसे ये मिलते जाएगा वैसे वैसे आप इसकी कंसिस्टेंसी देखोगे अच्छा क्रीमी बनेगा। तो लगातार हाथ से इसे 2 मिनट तक मिलाते जाएंगे और जब घी हमारा पूरा अच्छे से घट हो जाएगा ना, तब इसके जो एक्स्ट्रा वाले बर्फ है, आइस है, वो हम निकाल लेंगे, क्योंकि अभी ये बहुत ज़्यादा ठंडा हो चुका है अंदर। हाथ को भी ये बहुत ज़्यादा ठंडा दिखता है। तो जो भी ये एक्स्ट्रा वाले Ice Cubes हैं ये पूरे मैं अब निकाल लेती हूँ। ये जो घी का टेक्सचर है ये हमें एकदम क्रीमी बनाना है, इसी से जाली जो है वो बहुत ही अच्छी बनती है ghevar में। तो लगातार मैंने इसे 5 मिनट तक अच्छा सा फेंट लिया है और आप यहाँ पे देख सकते हैं ये एकदम बटर जैसा एकदम मुलायम बहुत ही स्मूथ बन चुका है इसका टेक्सचर। तो सारे बटर को अब एक जगह मिला लेते हैं और इसी में डालेंगे मैदा। तो यहाँ पे आधे कप घी के लिए हम लेंगे 2 कप मैदा। मैदे को अच्छे से छान लेना है और इसी को हमें एक विस्कर की मदद से अच्छे से मिक्स करना है। अब इसे हम हाथ से नहीं मिक्स करेंगे, हमें इसका आटा नहीं गूंथना है, पतला सा डो बनाना है। तो विस्कर की मदद से हल्के हल्के हाथ से इसे इसी तरह से मिलाते जाएंगे और इसी में डालेंगे 1 कप दूध। अब जो ये दूध है ये मैंने ठंडा वाला यूज किया है।
तो यहाँ पे दूध जो है वो थोड़ा सा नीचे गिर चुका है, पता नहीं आज मेरे हाथ से थोड़ा थोड़ा गिरते ही जा रहा है सामान। तो पहले दूध को हम आटे में अच्छे से मिक्स करेंगे, फिर इसमें डालेंगे पानी। पानी भी हमें एक एक कप करके हुए डालना है, सारा पानी एक साथ बिल्कुल भी नहीं डालें। इसमें हमें लम्स नहीं करना है, एकदम स्मूथ पतला सा बैटर बनाना है। तो एक एक कप करते हुए मुझे यहाँ पे लगा है टोटल तीन कप पानी। एक कप दूध और तीन कप मैंने यहाँ पे पानी यूज़ किया है। पानी जो है वो नॉर्मल टेम्परेचर रहेगा और दूध जो है वो मैंने थोड़ा सा ठंडा लिया है। यहाँ पे आप इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, हल्का सा अभी भी गाढ़ा है। तो ये टोटल हमारा जो पानी है ये तीन कप हो चुका है। जब ये अच्छे से बैटर बन के रेडी हो जाए तब इसमें डालेंगे एक चम्मच Lemon Juice यानी नींबू का पानी। इससे जो ghevar में जाली है बहुत ही अच्छे से बन के आती है और स्वाद भी बहुत ही अच्छा आता है। तो मैं आपको चम्मच उल्टा करके दिखाती हूँ, ये देखिए। तो ये है हमारे ghevar की कंसिस्टेंसी। बैटर हमारा एकदम रेडी हो चुका है। अब इसे फ्राई करते हैं। Ghevar को फ्राई करने के लिए ये जो पतीला रहेगा ये अच्छा हाइट वाला रहना चाहिए और इसमें जो घेल या तेल यूज़ करें वो भी ज़्यादा रहे। जितना अच्छे से तेल रहेगा उतना ही ghevar हमारा अच्छा मोटा बनेगा। तो जैसा कि अभी आप वीडियो में देख रहे हैं वैसा वैसा ही सिर्फ एक चम्मच इतना ही इसे डालते जाना है। गैस का जो फ्लेम है वो हमारा मीडियम से हाई फ्लेम के बीच में है और इसी तरह से लगातार हमें 15 से 20 बार इसे डालते जाना है। जैसे ही इसका जो बबल्स है कम होगा वैसे ही इसमें थोड़ा सा और बैटर डालते जाएंगे। तो इसे लगभग चार से पाँच मिनट लगते हैं इसी तरह से डालते रहना है और बीच में हल्का सा होल बना लेना है। तो मैंने यहाँ पे लकड़ी का जो चम्मच होता है उसको उल्टा करके इसका बीच में होल कर लिया है। इससे जो ghevar है ना अंदर डालने में भी आसानी होगी और बाद में निकालने में भी। तो लगातार इसी तरह से जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं एज इट इज़ ऐसे ही फॉलो करें। फ्लेम जो है वो हमारा एज इट इज़ ऐसे ही रहेगा, जितना हमारा बर्तन है उतने ही साइज में फ्लेम बना के रखें और चम्मच की मदद से इसे अच्छा सा गोल गोल घुमाते जाएं। इससे जो हमारा तेल होगा इवनली अच्छे से स्प्रेड होगा। तो लगभग मैंने इसे 15 से 20 बार इसी तरह से डाला है और इसे मुझे लगे हैं पाँच मिनट। पाँच मिनट के बाद जब बबल्स कम हो जाएंगे तब चाकू की मदद से इसके जो कॉर्नर्स है वो छुड़ा लेंगे। ये बहुत ही आसानी से निकल आते हैं, ये बिल्कुल भी पतीले को नहीं चिपकते हैं। Ghevar में सबसे इम्पोर्टेंट होता है जो तेल। तेल जो है वो अच्छा हाइट वाला होना चाहिए और इसीलिए जो हमारी पतीला होगा वो भी अच्छा हाइट वाला ले। जो हम सिंपली चाय के लिए यूज़ करते हैं ना वही पतीला मैंने यहाँ पे यूज़ किया है।
तो अच्छा ब्राउन होने तक फ्राई करने के बाद इसे एक जाली के ऊपर निकालेंगे, क्योंकि बाद में भी इसका तेल निकलते रहता है। यहाँ पे मुझे एक थोड़ा सा खतरों के खिलाड़ी जैसा कुछ लग रहा था, जैसे मैं ghevar बना रही थी, क्योंकि ये डालने में मज़ा भी आ रहा था और इसमें आप देख सकते हैं डालते ही इसमें बबल जो उठ के आते हैं ना, बहुत मज़ेदार लगता है। लेकिन यहाँ पे जो हम तेल यूज़ कर रहे हैं बहुत ही केयरफुली करते जाना है। लगातार एक के बाद एक इसी तरह से हमें ghevar बनाते जाना है और लकड़ी के चम्मच की मदद से बीच में होल करके इसे हिलाते जाएं। इससे जो अंदर का तेल होगा वो ऊपर की तरफ मिक्स होते हुए इवनली हमारा ghevar फ्राई होते जाएगा। तो एक एक करते हुए सारे ghevar मैंने इसी तरह से बना के रेडी कर लिए। आप इसका जाली देख सकते हैं, बहुत ही यम्मी बन के रेडी है। तो ये हमारे पाँच से छः ghevar दो कप में बन के रेडी हो चुके हैं। इसे मैं आपको पास से दिखाती हूँ। जब ये जाली पे ghevar हम रखते हैं, आप देखोगे थोड़ी देर बाद इसका जो तेल है नीचे उतर के आता है। ये देखिए इस तरह से। तो यह कंपलसरी इसे हमें जाली के ऊपर ही रखना है और नीचे कोई कटोरा या प्लेट रखें। तो मधुमक्खी का जैसा छत्ता होता है ना, वैसा ही हमारा ये ghevar एकदम जालीदार बनके रेडी है। और इसे मैंने अब एक के ऊपर एक रखा है और नीचे का जो तेल है वो निकाल लिया है। अब सबसे ऊपर जो है हम चाशनी डाल देंगे। चाशनी की आप कंसिस्टेंसी देखिए, पहले से ये भी अच्छी गाढ़ी दिख रही है। तो सबसे ऊपर का जो ghevar है ना, उसके ऊपर हम चाशनी डालेंगे। घर में बहुत सारे ऐसे मेंबर्स होते हैं ना जिनको मीठा किसी को ज़्यादा चाहिए, किसी को कम चाहिए। हाथ की उंगलियां तो सेम नहीं रहते, वैसे ही मेंबर्स का टेस्ट भी वैसे ही रहता है घर के। तो जिसको सबसे ज़्यादा ghevar मीठा पसंद हो उसको ऊपर वाला दे और जिसको कम मीठा हो उसको नीचे वाला। क्योंकि जब हम इसके ऊपर चाशनी डालते हैं, जाली की मदद से ये जो चाशनी है वो नीचे गिरते रहती है। इससे हमारी चाशनी वेस्ट भी नहीं जाएगी और सारे ghevar को अच्छे से इवनली लगेगी। अब जब भी खाना हो तब इसे एक प्लेट में निकाल लें और फ्रेश फ्रेश जो हमारी rabdi बनी हुई है इसके ऊपर सर्व करेंगे। rabdi को हल्का सा अगर ठंडा करें तो ghevar के साथ ये बहुत ही अच्छी लगती है। तो जितना भी rabdi पसंद हो ना, उसी हिसाब से यहाँ पे इसके ऊपर rabdi लगाना है। इसका कोई परफेक्ट मेजरमेंट नहीं है, बस अपना मुंह का स्वाद होता है। और थोड़ा सा इसके ऊपर हम ड्राई फ्रूट से सजा लेंगे तो ये एकदम परफेक्ट और बहुत ही टेस्टी जालीदार ghevar और rabdi बनके रेडी हो चुका है। गारंटी है घर के हर एक मेंबर को ये rabdi और ghevar बहुत ही पसंद आएगा, क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी बना हुआ है। तो आप भी इस जालीदार ghevar और rabdi को बना के ज़रूर देखें और मुझे बताएं कि आपका ghevar कैसे बना था। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। Bye bye.